नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel study quiz with Nirmala पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए मौर्य काल से संबंधित इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ। ये भाग दो है, इससे पहले भाग वन अपलोड कर चुकी हूँ। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ REET के लिए इम्पोर्टेंट है, ये REET के साथ साथ भारत की जितनी भी एग्ज़ाम होती है उनमें लगभग लगभग मौर्य काल से संबंधित प्रश्न आते हैं, तो इसे ज़रूर देखिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। पहला प्रश्न है, तक्षशिला व लंगनाज से मिले अशोक के अभिलेख किस लिपि से संबंधित है या किस लिपि में मिले हैं? कहाँ से? तक्षशिला व लंगनाज से मिले अशोक के अभिलेख किस लिपि में मिले हैं? तो इसका आंसर होगा प्राकृत, खरोष्ठी, यूनानी या फिर अरामाइक। तो आंसर हो जाएगा फोर, अरामाइक। अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक के समय कलिंग था। ये पूछना चाहता है कि अशोक के समय कलिंग था कहाँ पर था? बिहार का पर्वतीय क्षेत्र था, तटवर्ती उड़ीसा था, बंगाल का तटवर्ती क्षेत्र था या फिर असम का पर्वतीय क्षेत्र था। इसका आंसर क्या होगा? तटवर्ती उड़ीसा। यानी कि कलिंग जो था किसके समय? सम्राट अशोक के समय, वो था तटवर्ती उड़ीसा में। आंसर हो जाएगा दो। अगला प्रश्न देखिए, कलिंग युद्ध, कलिंग युद्ध के पश्चात सम्राट अशोक ने क्या निश्चित किया, क्या निश्चय किया? यहाँ पे ये मात्रा नहीं आएगी। कलिंग युद्ध पश्चात सम्राट अशोक ने क्या निश्चय किया? भविष्य में कभी युद्ध नहीं करूँगा, भविष्य में युद्ध करूँगा, नरसंहार करता रहूँगा, तलवार के बल पर शासन करूँगा। तो अशोक ने क्या निर्णय किया था? उसने किया था कि मैं भविष्य कभी युद्ध नहीं करूँगा। इसका आंसर हो जाएगा एक, भविष्य में कभी युद्ध नहीं करूँगा। बाकी ऑप्शन सारे गलत हैं। भविष्य में युद्ध करूँगा ऐसा नहीं है, नरसंहार करता रहूँगा, तलवार के बल पर शासन करूँगा, बिल्कुल नहीं। कलिंग युद्ध के बाद उसने धम्म नीति अपनाई थी और कहा था कि मैं भविष्य में कभी युद्ध नहीं करूँगा। अगला प्रश्न देखिए, सर्वप्रथम सम्राट अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में किस विद्वान ने वह कब सफलता हासिल की? सम्राट अशोक के अभिलेख को पढ़ने में सबसे पहले किसने सफलता हासिल की? टिफे थेलर ने 1823, जेम्स प्रिंसेप अठारह सौ छत्तीस, सॉरी सैंतीस, मैक्स मूलर अठारह सौ इकसठ, सर विलियम जोन्स सत्रह सौ चौरासी। तो इसका आंसर हो जाएगा जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस में अशोक के अभिलेख को पढ़ने में सबसे पहले सफलता हासिल की थी। आंसर हो जाएगा दो। अगला प्रश्न है, सारनाथ स्तंभ, जिसे अशोक स्तंभ भी कहते हैं, में कौन कौन से पशुओं की आकृतियाँ उत्कीर्ण हैं? यानी कि सारनाथ जो स्तंभ है उसे अशोक स्तंभ भी कहा जाता है, उसमें किन किन पशुओं की आकृतियाँ हैं? हाथी, अश्व, बैल, गाय, सिंह, खरगोश, बैल, सिंह। तो क्या आंसर हो जाएगा उसमें? उसमें चार पशु थे। ऑप्शन देखिए A B, B C, C D या फिर डी ए। तो आंसर क्या होगा इसका? D A. D A देखिए, हाथी, अश्व, बैल, सिंह, यानी चार पशु थे, हाथी, अश्व, बैल, सिंह। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका फोर, डी और ए दोनों ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, सारनाथ स्तंभ के चक्र में कितनी तीलियां हैं? बत्तीस है, चौबीस है, बारह है, छः है। तो किस कितनी तीलियां हैं? चौबीस तीलियां हैं। आंसर हो जाएगा दो, दो चौबीस तीलियां। सारनाथ स्तंभ महाधर्म जो धर्म चक्र है उसके ऊपर चौबीस तीलियां हैं। सारनाथ स्तंभ हल्के गुलाबी रंग के बलुआ पत्थर से निर्मित है। ओके, सारनाथ स्तंभ हल्के गुलाबी रंग के बलुआ पत्थर से निर्मित है और इसका आंसर हो जाएगा दो, चौबीस। अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक के चौदह शिलालेख आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। निम्नलिखित स्थानों को सुमेलित कीजिए। शाहबाजगढ़ी, मानसेहरा, कलसी, गिरनार। ये एक तरफ शिलालेख है और दूसरी तरफ जगह है, स्थान है जहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो शाहबाजगढ़ी कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है पाकिस्तान के पेशावर ज़िले में, मानसेहरा पाकिस्तान के हज़ारा ज़िले में, कलसी उत्तरांचल के देहरादून ज़िले में और गिरनार गुजरात के काठियावाड़ ज़िले में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार जो सामने है वो सही है, तो आंसर हो जाएगा इसका एक, एक दो तीन चार, ऑप्शन एक यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, मौर्य वंश के संस्थापक, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के राजनीतिक गुरु और प्रधानमंत्री का नाम था। मौर्य वंश के संस्थापक कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य है। उनके राजनीतिक गुरु या प्रधानमंत्री का नाम है राक्षस है, विशाखदत्त है, विष्णुगुप्त है या फिर पर्णदत्त है। तो सभी जानते हैं उनका नाम क्या है, विष्णुगुप्त। आंसर हो जाएगा तीन, विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त भी कहते थे उन्हें, चाणक्य भी कहा जाता था और कौटिल्य भी कहा जाता था। तो आंसर हो जाएगा इसका तीन, विष्णुगुप्त। अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित करना है। एक तरफ पुस्तकें हैं, एक तरफ रचयिता है। अर्थशास्त्र किसकी है? कौटिल्य की है। इंडिका किसकी है? मेगस्थनीज की है। मुद्रा राक्षस विशाखदत्त की है और परिशिष्ट पर्वन हेमचंद्र की है। यानी एक का हो जाएगा डी, एक का हो जाएगा डी, एक ही ऑप्शन में, तो इसका मतलब आंसर हो जाएगा दो नंबर का डी सी बी ए।
आप ये याद रखें, जब इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो आप यहाँ पे ऑप्शन कट किया कीजिए। जैसे डी बाय चांस जैसे दो में भी होता, तीन में भी होता, तो हम एक और तीन चार को कट कर देते, फिर इन दोनों में देखते, फिर जब दूसरा ऑप्शन हम मिलाने जाते अगर दो सिमिलर है तो फिर आगे देखते। इस तरीके से आप, आपको आसानी रहेगी, यानी कि ऑप्शन कट करते रहें कि ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो लास्ट में जो बचेगा वो उसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस शासक को शत्रु का संहारक कहा जाता है? उस शासक का नाम बताओ जिसे शत्रु का संहारक कहा जाता है। अशोक को, बिंदुसार को, चंद्रगुप्त मौर्य को या फिर काला शोक को। तो आंसर क्या हो जाएगा इसको? बिंदुसार को शत्रु का संहारक कहा जाता है। अमित्रघात, बिंदुसार का उपनाम जो है अमित्रघात इसे कहते हैं और अमित्रघात का ही अर्थ होता है शत्रु का संहारक। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? दो, बिंदुसार। अगला प्रश्न है, पुराणों में अशोक का नाम मिलता है। पुराणों में अशोक का क्या नाम मिलता है? अशोक ही मिलता है, प्रियदर्शी मिलता है, सम्राट अशोक मौर्य मिलता है या फिर अशोकवर्धन मिलता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पुराणों में अशोक को अशोकवर्धन कहा गया है। आंसर हो जाएगा फोर इसका अशोकवर्धन। अशोक किसमें कहा जाता है? अशोक कहा जाता है मास की गुर्जरा अभिलेख में। ओके, आगे देखिए, दिव्यावदान के अनुसार अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया था? दिव्यावदान के अनुसार अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया था? विष्णुगुप्त ने, उपगुप्त ने, निर्ग्रोध ने या फिर राधागुप्त ने? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? किसको? अशोक को बौद्ध धर्म में जो दीक्षित किया था वो किया था उपगुप्त ने। आंसर हो जाएगा दो, उपगुप्त। कब किया था? कलिंग युद्ध के पश्चात। क्यों? क्योंकि अशोक ने कलिंग युद्ध में कलिंग युद्ध में जब नरसंहार देखा तो उसने बोला कि मैं भविष्य में कभी युद्ध नहीं करूँगा। तभी उसी के बाद अशोक को उपगुप्त ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया। आगे देखिए, किस अभिलेख में अशोक स्पष्टता बुद्ध धम्म संघ का अभिवादन करता है? उस अभिलेख का नाम बताना है जिसमें बुद्ध धम्म संघ का अभिवादन करता है। भाब्रू शिलालेख में, ब्रह्मगिरी शिलालेख में, सांची स्तंभ लेख में या फिर सारनाथ अभिलेख में। तो इसका आंसर हो जाएगा एक, भाब्रू शिलालेख में अशोक स्पष्ट कहता है बुद्ध धम्म संघ तीन त्रिरत्न, यानी कि भाब्रू शिलालेख में बौद्ध धर्म के त्रिरत्न बताए गए हैं अशोक के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा एक, भाब्रू शिलालेख। भाब्रू शिलालेख कहाँ से मिला था? तो वो मिला था जयपुर से, जयपुर के बैराट से। अगला प्रश्न है, श्रवण बेलगोला स्थित है। श्रवण बेलगोला कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में है, गुजरात में है, कर्नाटक में है या आंध्र प्रदेश में है? तो श्रवण बेलगोला जो है वो है कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक के मैसूर में। श्रवण बेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना पद्धति से या कह सकते हैं संलेखना से अपने शरीर का त्याग किया था। ओके, अगला प्रश्न देखिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन, कर्नाटक। अगला प्रश्न है, अशोक के शासनकाल में आयोजित बौद्ध संगीति का अध्यक्ष था।
अशोक के समय तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी, तो उसका अध्यक्ष कौन था? अश्वघोष था, ब्रह्मगुप्त था, महेंद्र था या मोगलीपुत्र तिस्स था? तो इसका आंसर हो जाएगा फोर, मोगलीपुत्र तिस्स जो है वो बौद्ध संगीति का अध्यक्ष था, तृतीय बौद्ध संगीति का। अश्वघोष, अश्वघोष जो है चतुर्थ बौद्ध संगीति का मुख्य अतिथि होता है, या कह सकते हैं एकमात्र ऐसी बौद्ध संगीति जिसका उपाध्यक्ष होता है। लेकिन इसका आंसर हो जाएगा फोर, मोगलीपुत्र तिस्स जो है अशोक के समय होने वाली बौद्ध संगीति का अध्यक्ष होता है। और ये बौद्ध संगीति कहाँ पर होती है? पाटलिपुत्र में होती है। कब होती है? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में होती है। अगला प्रश्न है, बिंदुसार पुत्र था। बिंदुसार किसका पुत्र था? अशोक का था, चंद्रगुप्त मौर्य का था, अजातशत्रु का था या फिर सिद्धार्थ का था? तो बिंदुसार जो पुत्र है वो किसका हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य का। आंसर हो जाएगा दो, चंद्रगुप्त मौर्य। अगला प्रश्न है, ग्रीक शासक सेल्यूकस को किसने हराया था? ग्रीक शासक सेल्यूकस को किसने हराया था? बिंबिसार ने, घनानंद ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने, कुमारगुप्त प्रथम ने। तो इसका भी आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य ने ग्रीक शासक सेल्यूकस को हराया था और सेल्यूकस को हराने के बाद सेल्यूकस इससे प्रभावित हुआ और उसने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह किससे किया? चंद्रगुप्त मौर्य से किया था। चंद्रगुप्त मौर्य और हेलेना का विवाह भारतीय इतिहास का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विवाह है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, बहुत सी क्वेश्चन, बहुत सी एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय विवाह है तो चंद्रगुप्त मौर्य और हेलेना का जो विवाह है वो एक अंतर्राष्ट्रीय विवाह है। अगला प्रश्न है, वह ग्रंथ जिसमें पाटलिपुत्र प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है, उस ग्रंथ का नाम बताना है जिसमें पाटलिपुत्र प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है। अर्थशास्त्र में है, इंडिका में है, राजतरंगिणी में है या फिर पुराण में है। तो किस में है? आंसर हो जाएगा इंडिका। मेगन मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई इंडिका में पाटलिपुत्र प्रशासन का वर्णन मिलता है। अर्थशास्त्र किसने की थी? चाणक्य की है, राजतरंगिणी कल्हण की है। अगला प्रश्न, अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में से किस अधिकारी को राजस्व एकत्र करने का उत्तरदायित्व दिया गया? अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में से किस अधिकारी को राजस्व एकत्रित करने का उत्तरदायित्व दिया गया? सीताध्यक्ष, संस्था अध्यक्ष, समाहर्ता या सन्निधाता? तो राजस्व एकत्र करने का उत्तरदायित्व दिया गया था समाहर्ता को। आंसर हो जाएगा तीन, समाहर्ता। सीता अध्यक्ष क्या करता था? तो सीता अध्यक्ष जो होता था वो राजकीय भूमि की व्यवस्था करने वाला होता था। सन्निधाता, सन्निधाता एक राजकीय कोषाध्यक्ष होता था। और संस्था अध्यक्ष तो सभी समझ जाएंगे कि संस्था का जो अध्यक्ष होता था वो संस्था अध्यक्ष होता है। लेकिन यहाँ पर अधिकारी को राजस्व एकत्र करने यानी समाहर्ता अधिकारी को राजस्व एकत्र करने का उत्तरदायित्व था। आंसर हो जाएगा तीन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मौर्य शासक जैन था? कौन मौर्य शासक जैन था? कुणाल था, संप्रति था, दशरथ था या फिर जालोक था?
आंसर बताना है कौन सा मौर्य शासक जैन था। आंसर हो जाएगा इसका संप्रति, यानी जो संप्रति था वो एक जैन था। संप्रति के अलावा चंद्रगुप्त मौर्य भी एक जैन था। अगला प्रश्न, अशोक की किस अभिलेख में यह घोषणा की गई है कि सभी मनुष्य मेरी संतान की भांति हैं? उसने किस अभिलेख में घोषणा की है कि सभी मनुष्य मेरी संतान की भांति है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है। पांचवा पृथक शिलालेख, छठा स्तंभ लेख, प्रथम वृहद शिलालेख या फिर द्वितीय वृहद शिलालेख। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रथम वृहद शिलालेख में अशोक ने कहा है कि सभी मनुष्य मेरी संतान की भांति हैं। प्रथम वृहद शिलालेख के अलावा एक धोली अभिलेख है, उसमें भी अशोक के द्वारा ये बात कही गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन। अगला प्रश्न है, रुम्मिनदेई स्तंभ किसके शासनकाल का है? रुम्मिनदेई स्तंभ किसके शासनकाल का है? अशोक के शासनकाल का, कनिष्क के, समुद्रगुप्त के या मिनेंडर के? तो इसका आंसर हो जाएगा किसके शासनकाल का है? तो ये अशोक के शासनकाल का है। कब का है? तो जब अशोक का राज्यकाल चल रहा था उसके बीसवें वर्ष का है। रुम्मिनदेई स्तंभ अशोक के शासनकाल का है, इसके राज्यकाल के बीसवें वर्ष का। ओके, अगला प्रश्न है, अशोक का कौन सा अभिलेख धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है? अशोक का कौन सा अभिलेख धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है? द्वितीय अभिलेख, षष्ठ शिलालेख, द्वितीय स्तंभ लेख या द्वादश शिलालेख? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा द्वादश शिलालेख। आंसर ए फोर, द्वादश शिलालेख। इसमें कहा गया है किसमें? जो बारहवां शिलालेख है इसमें कहा गया है सर्वधर्म सर्वधर्म संभाव की अवधारणा, यानी कि बारहवें शिलालेख में सर्वधर्म संभाव की अवधारणा बताई गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चार, द्वादश शिलालेख। द्वादश का मतलब होता है बारह। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र का राज्यपाल कौन था? सौराष्ट्र यानी गुजरात का राज्यपाल कौन था? बिंदुसार था, अशोक था, पुष्यगुप्त वैश्य था या फिर यवनराज तुषास्क था। तो इसका आंसर हो जाएगा पुष्यगुप्त वैश्य। आंसर इसका तीन कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र का राज्यपाल पुष्यगुप्त वैश्य था, जिसने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित मौर्य शासकों पर विचार करना है। अशोक, दशरथ, बृहद्रथ और कुणाल। अब कुड़ देखिए, इसकी उपाधि किसकी उपाधि? देवनाम प्रिय की उपाधि किसने ली थी या किस किस की है? केवल ए यानी कि अशोक की है, ए बी सी यानी कि अशोक दशरथ बृहद्रथ की है, ए बी अशोक दशरथ की है या फिर A B C D Ashok Dasharath Brihadrath और कुणाल चारों की है। तो देवनाम प्रिय जो उपाधि है वो किसकी है? ए एवं बी, यानी आंसर हो जाएगा इसका अशोक और दशरथ दोनों ने देवनाम प्रिय उपाधि धारण की थी। अब अगर क्वेश्चन आता है कि अशोक और दशरथ के अलावा ऐसा कौन सा शासक है जिसने देवनाम प्रिय की उपाधि धारण की, तो आंसर हो जाएगा श्रीलंका का तिष्क शासक जो था वो अशोक से बहुत प्रभावित हुआ और उसने भी देवनाम प्रिय की उपाधि धारण की। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में वह कौन सा स्थान है जहां अशोक के अभिलेख में उसके नाम का उल्लेख है?
मध्य प्रदेश का वह शिलालेख जिसमें अशोक के अभिलेख में उसी का नाम उल्लेख है, रूपनाथ, गुर्जरा, सांची, सारनाथ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गुर्जरा। गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक ही मिलता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दो, गुर्जरा। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य को अंततः नष्ट किया। मौर्य साम्राज्य को अंततः नष्ट किसने किया? पुष्यमित्र शुंग ने, पुलकेशिन द्वितीय ने, अलेक्जेंडर ने या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय ने। तो मौर्य साम्राज्य को अंततः नष्ट किया था पुष्यमित्र शुंग ने। कैसे? आंसर हो जाएगा इसका एक, पुष्यमित्र शुंग ने मौर्य साम्राज्य का अंत किया। मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक बृहदत्त की इसने हत्या कर दी थी और फिर अपने शुंग वंश की स्थापना की थी। तो आंसर हो जाएगा इसका पुष्यमित्र शुंग ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मौर्य कला का सबसे अच्छा नमूना कौन सा है? मौर्य कला का सबसे अच्छा नमूना कौन सा है? स्तंभ है, स्तूप है, गुफा कला है या फिर चैत्य है? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? स्तंभ। मौर्य कला का सबसे अच्छा उदाहरण है या नमूना है स्तंभ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ उल्लेख करता है कि अशोक श्रीनगर कश्मीर का संस्थापक था? किस ग्रंथ के या किस ग्रंथ से पता चलता है कि अशोक ने श्रीनगर बसाया था? दिव्यावदान, महावंश, दीपवंश या राजतरंगिणी? तो इसका आंसर हो जाएगा राजतरंगिणी। राजतरंगिणी से पता चलता है कि अशोक ने श्रीनगर यानी कि कश्मीर बसाया था। इसने श्रीनगर के अलावा श्रीनगर के अलावा एक और नगर बसाया था, कौन सा? देवपाटन। ओके, यानी कि अशोक ने देवपाटन और श्रीनगर बसाया था, ये बात पता चलती है राजतरंगिणी से। अगला प्रश्न है, कौटिल्य रचना की, कौटिल्य किसकी रचना की? रामचरितमानस की, अभिज्ञान शाकुंतलम की, अर्थशास्त्र की या मनुस्मृति की? तो इसका आंसर हो जाएगा कौटिल्य अर्थशास्त्र की रचना की है। आंसर है तीन। अगला प्रश्न है, अशोक महान इतिहास में जाना जाता है। अशोक महान इतिहास में जाना जाता है हिंसा और विजयों के लिए, प्राकृत में कविता लिखने के लिए, शांति और अहिंसा के लिए या फिर जंगली जानवरों के शिकार के लिए। तो अशोक महान जाना जाता है शांति व अहिंसा के लिए। आंसर हो जाएगा तीन, शांति और अहिंसा के लिए अशोक महान जाना जाता है। जो कौटिल्य की अर्थशास्त्र पुस्तक है उसको भारत की मैकियावेली भी कहते हैं। ओके, किस पुस्तक को भारत की मैकियावेली कहा जाता है? तो कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र को भारत की मैकियावेली कहा जाता है। राजतरंगिणी के लेखक कौन है? राजतरंगिणी के लेखक है कल्हण। आगे देखिए, अशोक के धम्म के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? धम्म के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? अहिंसा पर बल दिया गया है, मृत्युदंड समाप्त कर दिया गया, ब्राह्मणों को दान देने पर जोर दिया गया, स्वामी एवं अनुचर के संबंध को लेकर चिंता व्यक्त की गई है। किसमें? धम्म में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा सत्य नहीं है? तो आंसर है मृत्यु दंड समाप्त कर दिया गया, ये बात बिल्कुल गलत है। आंसर हो जाएगा दो। अगला प्रश्न है, मौर्य युग का चांदी का सिक्का था। मौर्य युग का चांदी का सिक्का था, पण था, मसक था, शतमान था या काकड़ी था? तो इसका आंसर हो जाएगा काकड़ी नहीं, कांकड़ी है ये। आंसर क्या हो जाए? चांदी का सिक्का था पण, और पण के अलावा एक और चांदी का सिक्का था, कौन सा? काशार्पण। काशार्पण भी एक चांदी का सिक्का था जो कि मौर्य युग में चलता था। अगला प्रश्न है, धर्म महामात्र कौन थे? धर्म महामात्र कौन थे? अधिकारी थे, बौद्ध भिक्षु थे, जैन मुनि थे या फिर पुरोहित थे? तो इसका आंसर हो जाएगा धर्म महामात्र जो थे वो एक अधिकारी थे। अगला प्रश्न है, श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले महेंद्र ने किससे बौद्ध ग्रंथ का अध्ययन किया था? श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया था महेंद्र ने, उसका कह सकते हैं बौद्ध ग्रंथ का अध्ययन उसने किससे लिया था? दासक से लिया था, मोगलीपुत्र तिस्स से लिया था, उपगुप्त से लिया था या फिर उपाली से लिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा मोगलीपुत्र तिस्स से उसने बौद्ध ग्रंथ का अध्ययन किया और वो श्रीलंका गया। महेंद्र कौन था? अशोक का पुत्र था। महेंद्र के साथ संघमित्रा भी गई थी, अशोक की पुत्री। यानी कि श्रीलंका बौद्ध धर्म का प्रचार प्रचार प्रसार करने के लिए अशोक के पुत्र और पुत्री दोनों गए थे, महेंद्र और संघमित्रा। अगला प्रश्न है, वह भिक्षु कौन था जिसके साथ चंद्रगुप्त मौर्य दक्षिण भारत गया था? कौन था? अश्वघोष था, वसुमित्र था, उपगुप्त था या भद्रबाहु था? तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य दक्षिण भारत किसके साथ जाता है? भद्रबाहु के साथ जाता है। आंसर हो जाएगा फोर, भद्रबाहु के साथ जाता है। कहाँ पर? श्रवण बेलगोला, कर्नाटका। अगला प्रश्न है, धर्म महामात्र का कार्य था बौद्ध धर्म प्रचार, महादिश कर्तव्य, धर्म परिभाषित करना, नैतिक सिद्धांतों का प्रचार करना। तो जो धर्म महामात्र अधिकारी था उसका काम था नैतिक सिद्धांतों का प्रचार प्रसार करना। आंसर हो जाएगा फोर। अगला प्रश्न है, अशोक को स्मरण किए जाने का कारण है, यानी अशोक को याद रखने का कारण क्या है? कलिंग विजय है, बौद्ध महासम्मेलन है, धर्म प्रचार है किसका, बौद्ध का या फिर जनहित है। तो अशोक को याद करने का कारण है जनहित। आंसर हो जाएगा फोर। अगला प्रश्न है, भारतीय लोगों के जिस गुण की मेगस्थनीज ने प्रशंसा की वह है। भारतीय लोगों के जिस गुण की मेगस्थनीज ने प्रशंसा की है, तारीफ की है, वह कौन सा गुण है? सार्वजनिक शिक्षा है, मनोरंजन प्रिय है, उच्च नैतिक स्तर है या खेल प्रेम है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उच्च नैतिक स्तर। आंसर है तीन, उच्च नैतिक स्तर की मेगस्थनीज ने बहुत ही प्रशंसा की है। अगला प्रश्न है, यूनानी राजदूत डायमेकस किसके शासनकाल में भारत आया था? डायमेकस किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक या फिर बृहदत्त। तो डायमेकस आया था बिंदुसार के समय। आंसर हो जाएगा दो, बिंदुसार के समय आया था। कहाँ का राजदूत था ये? तो ये सीरिया का राजदूत था।
कौन? डायमेकस, यानी कि यूनानी राजदूत डायमेकस, यूनानी सीरिया का डायमेकस बिंदुसार के समय भारत आया था। अगला प्रश्न है, श्रवण बेलगोला का संबंध है, श्रवण बेलगोला का संबंध किससे है या किसका संबंध श्रवण बेलगोला से है? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, विष्णुगुप्त, दशरथ। तो आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य का इससे संबंध है। किससे? श्रवण बेलगोला से। अगला प्रश्न है, यूनानी लेखों यूनानी लेखकों ने किस मौर्य शासक को अमित्रघात की संज्ञा दी है? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक या दशरथ। तो इसका आंसर हो जाएगा दो, बिंदुसार। बिंदुसार को अमित्रघात की संज्ञा दी गई है और अमित्रघात का आंसर होता है या अर्थ होता है शत्रु का संहारक। अमित्रघात का अर्थ क्या है? शत्रु का संहारक। किसे कहा गया है? बिंदुसार को। तो आंसर हो जाएगा इसका दो, बिंदुसार। अगला और आज का लास्ट प्रश्न है, बिंदुसार की राज्यसभा में आने वाला सीरिया का राजदूत कौन था? एथिनोयस था, डायमेकस था, डायोनिसिस था या हेग सेंडर था? तो कौन था? वो था डायमेकस। आंसर हो जाएगा दो, डायमेकस। इसको किसने भेजा था? इसे भेजा था सम्राट एंटियोकस प्रथम ने। बिंदुसार की राज्यसभा में आने वाला सीरिया का शासक, सॉरी सीरिया का राजदूत डायमेकस था, जिसे वहाँ के सम्राट एंटियोकोस प्रथम ने भेजा था। ओके, तो ये टोटल 45 प्लस प्रश्न हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन्हें देखिए और करिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें कि आपके कितने सही हो रहे हैं। अपने दोस्तों में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।